हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Ankit Singh. और जैसे कि आप सभी को पता है मेरा भी नाम अंकित है। और गाइस अब तो आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो यार। और अगर आप BOARD EXAM 2022 के स्टूडेंट ऑल इंडिया बोर्ड किसी बोर्ड से तो आपकी गाड़ी कंप्लीट है। तो उसके पहले बता दूँ यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से करके रख लो यार। आ, उसके साथ ही बता रहा हूँ कि अगर आप महाराष्ट्र बोर्ड के स्टूडेंट हो, HSC के स्टूडेंट हो, कल आपका इंग्लिश का पेपर है, आपको पता है, तो आपको एग्जाम में क्या क्या चीज़ लेके जानी चाहिए यार, उसके रिगार्डिंग वीडियो बना दिया है। जैसे कि उसमें बता दूँ, बहुत सारे स्टूडेंट सबको पता होता है आपने टेंथ का पेपर दिया है, फिर भी एक बार बता दे रहा हूँ यार, काम है तो बता दे रहा हूँ। और बहुत सारे स्टूडेंट पूछेंगे कि सर स्कूल एसोसिएशन का क्या हुआ, स्कूल एसोसिएशन देखो यार, ये लोग जो हैं गवर्नमेंट से खेलने वाले लोग हैं। स्कूल एसोसिएशन के साथ गवर्नमेंट की बात हो गई होगी, उन्होंने ज़रूर कुछ ना कुछ अपने अंदर मसला सहल कर लिया होगा, इसलिए जो है बात बाहर नहीं निकली है। अगर कुछ बात होती तो अभी तक ज़रूर बाहर आ गई होती है, ठीक है। तो अगर कुछ भी आएगा तो मैं ज़रूर बताऊँगा, पर अभी तक के लिए ये जान के रखो। और आपको क्या क्या BOARD EXAM के लेके जाना है तो ये देख लो। You should carry in examination hall. पहली बात तो एडमिट कार्ड यार देख लो, uh, मुझे याद है मैं अपने टेंथ में था तो मैं uh, मेरा मेरा जो एग्ज़ाम CENTRE था वो मेरे घर के बहुत पास ही था, ज़्यादा दूर नहीं था। तो मैं अपनी एडमिट कार्ड ले जाना भूल गया था। मैं जब वहाँ पहुँचा तो वहाँ पर स्टूडेंट ने बोला कि एडमिट कार्ड लाया है, दोस्त लोग ने पूछा एडमिट कार्ड लाया है, तो मैंने बोला था नहीं। और फिर मैं अपने फटाक से अपने घर पर जाकर एडमिट कार्ड लेके आया। तो यार भूल जाता है कभी कभी इंसान, तो घर से निकलते वक्त एडमिट कार्ड दो बार चेक कर लेना। दूसरा आता है मास्क एंड सैनिटाइज़र, ये मेरे टाइम पर नहीं हुआ करता था पर अभी है। तो आपको क्या है, सैनिटाइज़र तो मैं यार एक्सेप्शनल है, बहुत लोग लेके जाते नहीं, मास्क ले लेना यार, मास्क ज़रूरी है, ठीक है। अगला आ जाता है ब्लू एंड ब्लैक पेन। देखो यार मैंने भी ब्लू और ब्लैक दोनों पेन रखे थे, क्यों पता है, क्योंकि ब्लैक पेन कभी कभी अच्छा लगता है यार, ब्लैक पेन से भी लिख दिया करो, पर ये करना कि एक ही पेन से लिखना कोई भी, या तो ब्लू से लिखना है या तो ब्लैक से, दोनों यूज़ करोगे तो थोड़ा आ, कुछ प्रॉब्लम तो शायद नहीं होता, पर दोनों यूज़ मत करना, ठीक है। अगला आता है पेंसिल शार्पनर रबर स्केल। देखो यार ये तो सब कॉमन चीज़ है, ये तो मैं किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है, पर अगर वीडियो बना रहा हूँ तो सब कुछ बता देता हूँ। अगला है बैग। बहुत सारे स्टूडेंट में रहता है सर बैग लेके जाए कि ना जाए, तो यार बिल्कुल लेके जाओ यार बैग, ये सब चीज़ों को हाथों में रख के कुछ मतलब नहीं है। और अगर आप बैग नहीं लेके जाओगे ना तो आपका मन करेगा कि मैं पेंसिल शार्पनर रबर नहीं लेता हूँ, किसी दोस्त से मांग लूँगा। वैसे भी आ, ये बात तो फैली रही है कि बहुत सारे लोग स्टूडेंट भी बोल रहे हैं कि कॉपी करना पाप नहीं है, पकड़े जाना पाप है। तो बिल्कुल यार सबने कॉपी की है, पर यार स्टूडेंट बच के, ठीक है, कुछ भी करना बच के करना। अगला आता है no unfair page and all. तो यही मैं कहना चाहता था कि कोई भी अनफेयर मीन्स, कोई भी कागज़, कोई भी कागज़ का टुकड़ा आपकी जेब में है तो उसको अभी कभी निकाल लो, कल जो पहन के जाने वाले हो सब कुछ हटा दो, कुछ भी गलत चीज़ें नहीं होनी चाहिए, फालतू का पकड़े जाना नहीं है। अपना स्कूल होगा, सब कुछ अपने ही हिसाब से होगा, टीचर लोग छूट देंगी, छूट देंगे यानी कि मतलब इतना स्ट्रिक्टनेस नहीं होगा जैसे बाकी सेंटर्स में होता है। तो चलो ये सब चीज़ ले लेना। बाकी आपको वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो एंड करता हूँ, thank you.